सिद्धु मूसिवाला की हत्याखे बाद से पंजाब में आक्टिव हुए गैंक्स्टर्स की कहानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही या फिर यूँ कहें कि गैंक्स्टर्स की असली कहानी तो अब शुरू हुई है इनकी कर्तूते सामने आने की शुरुआत अब हुई है पंजाबी इंडस्ट्री इन गैंक्स्टर्स के खौफ से हिल गई है लोगप्रियक गायक से धुमूसे वाला की गोलियों से चलनी कर जिस तरह से हत्या की गई उसके बाद से तो हर पंजाबी गायक हौफ में ही था कि एक और खबर ने दस्तक दे दी पंजाबी गायक अलफाज शरिवार शाम को अलफाज को मोहाली के फोटिस अस्पिताल में भरती कराए गया है अलफाज के करीबी हनी सिंग ने उनकी फोटो को अपने इंस्टेग्राम एकाउंट के जरीए साजा किया है फोटो में साफ देखा जा सकता है कि अलफाज बुरी तरह जखमी है उनको बहुत चोटे आई हैं उनका एक हाथ अखिया पर रखा हुआ है देख कर साफ है कि अलफाज की हालत काफी खराब है हनी ने कैप्शन में लिखा वीती रात मेरे भाई अलफाज पर किसी ने हमला किया जिसने भी ये प्लान किया था मैं उसे छोड़ूँगा नहीं आप प्लीज उसके लिए दुआ करे हलंकि बाद में हनी सिंग ने इंस्टेग्राम पर की गए अपनी इस पोस्ट को डिलीट कर दिया फिर ये लिखा कि अपने दोस्त को अस्पताल देखने आया था उसकी हालत अभी भी गंभीर है वो आईसियू में है उसके लिए दुआ करे रिपोर्ट्स की बाने तो सिंगर अलफाज मोहाली के पास थित पाल धाबा से अपने दोस्तों के साथ डिनर करके निकल रहे थे इसी बीच में धाबे के मालिक और विक्की नाम की शक्स के बीच में पैसो को लेकर कुछ कहा सुनी हो गई उसने अलफास से इस बात में बोलने के लिए कहा और फिर धाबा मालिक का चेंपो लेकर भागने की कोशिश की इसी बीच में अलफास को टकर मार दी जिसमें वो बुरी तरह से घायल हो गए आरोपी विक्की के खिलाफ सोहना पुलिस स्टेशन में केस दर्च किया गया है और मिली जानकारी के मताबक उसे हिरासत में ले लिया गया है आरोपी विक्की के खिलाफ आई पीसी की धारा 289-337-338 के तहट मामला दर्च किया गया है हलंकि मिली जानकारी की मताविक अलफास इसे खुद एक मामली घटना करार दे रहे हैं उनका कहना है कि उन पर किसी ने हमला नहीं किया है बलकि वो हाथसे में घायल हुए है पुलिस ने आटो चालो को गिरफतार करने के बाद अस्पताल जाकर अलफास का बयान दर्च किया है जिसमें उन्होंने अपनी इस हालत के लिए किसी को जम्मेदार नहीं ठेराया है बलकि इसे एक हाथसा करार दिया है हनी सिंग ने अलफास की उस फोटो को जिलीट कर जिसमें वो कह रहे थे कि मेरे भाई की जिसने भी यह हालत की है उसे मैं छोडूँगा नहीं उसे जिलीट कर अलफास की हालत दंभीर बताई है और प्रार्थना करने के लोगों से अपील की है आपको बता दे अलफास पंजाबी म्यूजिक की दुनिया का बड़ा नाम है क्योंकि वो सिर्फ सिंगर ही नहीं है बलकि वो एक बहत्रीन आक्टर राइटर और मॉडल भी है जट एरवेस गाने में वो बताउर एक्टर पहली बार दिखाई दिये थे और आज एक्टर की ऐसी हालत है कि यो यो हनी सिंग बार बार लोगों से अपने दोस्त के लिए दुआ करने के लिए विनिती कर रहे है अलफास के लिए हर कोई दुआ तो मांगी रहा है लेकिन कुछ ऐसा जरूर है जो आखों को खटक रहा है कुछ सवाल है जिनका जवाब मिलना अब मुश्किल लग रहा है लग रहा है जैसे अलफास खुद भी कुछ छिपा रहे हैं लग रहा है हनी सिंग सब जानते हैं लेकिन आप छिपा रहे हैं पहले जो उगल दिया उसे दुनिया से छिपाने की कोशिश कर रहे हैं आखिर किसे हनी सिंग नहीं छोड़ने की बात कह रहे थे आखिर किसके बारे में बात कर रहे थे हनी सिंग क्यों हनी सिंग ने अपनी पोस्ट को किया जिलीड क्यों हनी सिंग ने अलफास की गंभीर हालत में अस्पताल में लेटे हुए तस्वीर को अपने इंस्टेग्राम से हटा दिया क्या कोई ग्यांग है जो अलफास की जान लेना चाहती है ऐसे एक के बाद एक कई सवाल आपको क्या लगता है अलफाज के साथ क्या हुआ होगा कमेंट कर हमें जरूर बताएं